Hello friends, आप देखरें, Sports Feed रवीश, मैं हूँ आपके साथ रवीश, और इस वक्त में खड़ा हूँ, Lauder Hill Stadium में, जहाँ पर की USA और Ireland का मुकाबला खेला जाएगा, यह मुकाबला काफी जादा important है, पाकिस्तान के लिहाज से, US के लिहाज से तो ही, पाकिस्तान के लिहाज से भी important है, लेकिन बताया जा रहा है कि जो बारिश ही थी, उसके वेज़े से outfit ठोड़ा सा कीला है, अब सबसे बड़ा सावाद यह उठता है कि क्या USA और Ireland के match में, बारिश का साया बना हुआ है, जी हाँ, बिल्कुल बना हुआ है, आप मेरे पीछे देख सकते हैं, बादल लगे हुए इस वक्त, हाला कि बरस नहीं रहे हैं, बरस नहीं रहे हैं, लेकिन बादल लगे हुए हैं, और बताये यह जा रहा है कि US और Ireland के match में, रेंज जो है वो बिलन बन सकते हैं, सुबा की अगर बात की जाए, नौ बज़े से लेकर ग्यारा बज़े के टाइम के अगर बात की जा हो जाता है, फिर उसको सुखाने के लिए टाइम चाहिए, सुखाने के लिए टाइम चाहिए, तो कितना टाइम चाहिए, कट ओफ टाइम कितना है, और अगर पूरे दिन बादल बरसते रहे, तो फिर match हो पाना बहुत जादा मुश्किल हो जाएगा, हाना कि USA के लिए तो comfortable situation यही रहेगी, कि अगर match नहीं होता है, तो उनको एक point मिल जाएगा, एक point मिलके तो चार point उनके हैं, तो चार और पाच point उनके हो जाएगे, तो वो qualify कर जाएगे, सूपर 8 की stage के लिए, लेकिन पाकिस्तान के लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि जैसे ही USA और Ireland के match में, बारिश अपना खलल डाल दे, और अगर एक-एक point दोनों को शेर करने पड़ जाएगे, तो पाकिस्तान के लिए महां कहानी खतम हो जाएगी, या फिर USA ने अगर मुकाबलत जीत लिया, तो भी पाकिस्तान के लिए कहानी खतम हो जाएगी, तो पाकिस्तान और पाकिस क्योंकि बारिश यहां पर होती रहती है, और जो भी बीच वाले एरियास रहते हैं, वहां पर रेन कभी भी हो जाती है, और जैसा weather forecast में आपको बता रहा हूँ कि बारिश होना है, कितनी हो पाती है, कितना outfield को प्रभावित करती है, कितने over का match हो पाता है, that has to be seen, मतब यह बहुत जादा important हो जाएगा, क्योंकि match morning का है, साड़े-10 बजे local time यहां पर match इस्टार्ट होगा, just like New York में जैसा हो रहा था match, New York में भी देखें, पाकिसान वाले match में शुरू में बारिश आई थी, लेकिन उसके बाद conditions ठीक हो गई थी, और एक पूरा मुकाबला जोता दे बारिश होगी, कितनी होगी, कितना प्रभावित करेगी match को, यह match से कुछ गण तो पहले पता लग जाएगा, यह कुछ time पहले पता लग जाएगा, लेकिन अगर पहले सुबह से ही बारिश होगी लग गई, तो फिर outfield बड़ा गीला हो जागा, फिर उसको सुखाने के पहले भी कहा, बेहतर उनको यही लग रहा है कि island GJR हमारे लिए कोई outside chance बन जाएगा, आपको क्या लग रहा है दोस्तों, comment section जाकर comment दो करें